Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग C B F S T twenty league की बात करेंगे, जो कि मैच होगा यहाँ पर S S sports club versus seven district junior के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जाएंगे, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में पिक करेंगे, प्लस कौन से प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार, लास्ट में हमारी फैंटेसी टीम भी देख लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है और कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि पूरी टूर्नामेंट हम लोग इस यूट्यूब चैनल के ऊपर कवर करेंगे। इसके साथ साथ यहाँ से आपको और भी कई सारे टूर्नामेंट्स के वीडियोस मिलने वाले हैं, जैसे कि हम लोग यहाँ पर I L T twenty cover करेंगे, ओमान टी ट्वेंटी कवर करेंगे, इसके साथ साथ यहाँ पर वर्ल्ड कप पूरा कवर करने वाले हैं हम लोग, और सारे अच्छे मैचेस के वीडियो आपको यहीं पर मिलेंगे। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले आपको सब्सक्राइब करना है, साथ ही में टेलीग्राम से भी जुड़िएगा, क्योंकि इस मैच की और आगे आने वाली सारे अच्छे मैचेस की फाइनल अपडेट और फाइनल मेरी स्मॉल लीग ग्रैंड लीग की जो भी टीम रहेगी वो मैं आपको telegram channel पर देने वाला हूँ। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप लोग को उसी लिंक से telegram channel को ज्वाइन करना है। बात करते हैं इस मैच की, तो ये मैच रात को दस बजकर पंद्रह मिनट पर Sharjah cricket stadium Sharjah United Arab Emirates में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट की बात करें तो देखो वैसे तो यहाँ पर बैटिंग के लिए अच्छी पिच है, रन यहाँ पर कई बार अच्छे बन जाते हैं, कई बार दो सौ ढाई सौ तक भी स्कोर चला जाता है। एवरेज हम लोग यहाँ पर एक सौ चालीस एक सौ पचास के आसपास स्कोर मानते हुए चल सकते हैं। बाकी चेजिंग में यहाँ पर ज़्यादातर चेजिंग करने वाली टीम को एडवांटेज रहता है, तो जो भी टीम टॉस जीतेगी यहाँ पर चेज करना पसंद कर सकती है। सबसे पहले बात करते हैं हम लोग यहाँ पर टीम एसएससी की। अभी देखो यहाँ पर ना बैटिंग ऑर्डर में ऊपर नीचे हो सकता है और बैटिंग मतलब जो प्लेइंग इलेवन है इसमें भी फेरबदल हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर देखो ये जो टीम है ना यहाँ पर इसमें प्लेयर्स की बात करूँ तो कोई कुछ प्लेयर यहाँ पर पाकिस्तान से बिलोंग करते हैं, कुछ प्लेयर प्रॉपर दुबई या शारजा से हैं और कुछ प्लेयर यहाँ पर इंडिया से बिलोंग करते हैं। तो यहाँ पर कोई प्रॉपर प्लेयर है नहीं और ये क्लब भी यहाँ पर पहली बार है, तो यहाँ पर कहना थोड़ा सा मुश्किल रहेगा कौन सा प्लेयर खेलेगा या फिर कौन सा प्लेयर कौन से नंबर पर खेलेगा। लेकिन इसके बावजूद यहाँ पर आ, कुछ इन्फॉर्मेशन मैंने गेन की है और उसी के बेसिस पर हम लोग यहाँ पर टीम बना देंगे। ओपनिंग की बात करें तो मोहम्मद इमरान यहाँ पर उस्मान बंगस के साथ ओपनिंग करवा सकते हैं। देखो बंगस की बात करूँ यहाँ पर एक सौ पचानवे मैच के करीब अट्ठाईस के एवरेज से दो चार हज़ार दो सौ से भी ज़्यादा रन है, तो इनके ऊपर भरोसा कर सकते हैं। बाकी इमरान वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। इवन पहली बैटिंग एसएससी की आती है तो हम लोग इनको कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं। बंगस हमारे लिए एक डिफरेंशियल पिक बनेगा। इसके अलावा ऐसे हारिस खान, देखो मैंने एक बार क्या किया ना, बंगस की बात करें तो बंगस जिस नंबर पर खेलते हैं वो चौथे नंबर पर खास तौर पर खेलते हैं, तो मैंने चौथे नंबर मेंशन किया है। लेकिन यहाँ पर मैंने इनको ओपनिंग में इसलिए रखा है क्योंकि कहीं ना कहीं मैक्सिमम चांसेस है कि ओपनिंग में यही आ सकते हैं। इसके अलावा देखो ये बंदा ओपनिंग करवाता है हारिस खान, सत्तर मैच के करीब अठारह के एवरेज से नौ सौ से ज़्यादा रन है, फिफ्टी सिक्स विकेट, एक सौ चौपन पॉइंट, एक सौ चौपन के करीब ओवर्स करवाते हुए। कमर हुसैन की बात करते हैं, कमर हुसैन यहाँ पर दो सौ पचपन मैच का अनुभव है, करीब चालीस के एवरेज से आठ हज़ार तीन सौ से भी ज़्यादा रन है। रिस्क ले सकते हैं इस प्लेयर के ऊपर आप लोग यहाँ पर।
इसके अलावा ऐसे Momin Azad Momin Azad very important pick रहेंगे क्योंकि बैटिंग के साथ साथ यहाँ पर तीन चार ओवर्स की गेंदबाजी भी करवाएंगे। छत्तीस मैच के अंदर करीब पच्चीस के एवरेज से तीन सौ अड़सठ रन है, सड़तीस विकेट है, इक्यानवे ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए। रेगुलर यहाँ पर चौथे नंबर पर बैटिंग करते हैं, यहाँ पर वो मिडल्स में ही खेलेंगे, यहाँ पर पाँचवें या छठे नंबर पर या तो फिर चौथे नंबर पर आ सकते हैं। इसके अलावा ऐसे सैयद मखदूम आपको दिखेंगे जो कि बाईस मैच के अंदर करीब चौंतीस के एवरेज से पाँच सौ छिहत्तर रन है, उन्नीस विकेट है। करो कोई चॉइस ना मिले तो ट्राई करिएगा। कामरान यार ठीक ठाक रहेंगे यहाँ पर, वैसे इनके सिर्फ दो ही मैच के रिकॉर्ड मिले जहाँ पर बैटिंग से देख सकते हो आप लोग, यहाँ पर पैंतालीस रन है, तीन विकेट है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज है, रिस्क लेना चाहो तो ले सकते हैं। बाकी सिराज अहमद की बात करते हैं जो कि दो विकेट दो विकेट अभी रिसेंटली कुछ मैचेस के अंदर खेले थे, ओवरऑल तीन मैच के अंदर पाँच विकेट है, भरोसा कर सकते हैं। बाकी Saifullah Noor very important pick definitely लेके जाना है, कैप्टन और वाइस कैप्टन सजेस्ट करता हूँ मैं इनको क्योंकि ये बंदा सीनियर प्लेयर है यहाँ पर, शारजा में खेलता है, यहाँ पर सीनियर प्लेयर्स के, के साथ खेलता है, तो इसके, इसके अनुभव काफ़ी ज़्यादा रहेगा इस ग्राउंड के ऊपर और इस टीम के साथ यहाँ पर। तो I think हमारे लिए कैप्टन वाइस कैप्टनशिप की चॉइस रहेगा। इसके अलावा से सनी आज़ाद एक विकेट टेकर गेंदबाज है, इनके ऊपर ध्यान रखिएगा क्योंकि कभी भी दो चार विकेट निकाल सकते हैं। फिर आपको दिखेंगे शोएब खट्टक जो कि फोर्टी सिक्स मैच के अंदर फिफ्टी फोर विकेट है, एक सौ पैंतालीस पॉइंट चार ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए, हर एक मैच के अंदर यहाँ पर तीन चार ओवर्स की गेंदबाजी करवाते हुए दिखेंगे आपको। इसके अलावा देखो बेंच में से कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनके स्टैट्स और उनके अपडेट वगैरह आपको telegram channel पे प्रोवाइड करवा दूंगा ताकि आपको आसानी रहेगी चेंजेस वगैरह करने की। तो जल्दी से आपको telegram channel को भी ज्वाइन करना है और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप लोग को उसी लिंक से telegram channel को ज्वाइन करना है। S V D junior seven district junior की बात करते हैं तो जूनियर की तरफ से यहाँ पर हसन इजाकिल के साथ तनिष सूरी ओपनिंग करवा सकते हैं। देखो इजाकिल की बात करूँ तो अभी ये सीनियर प्लेयरों के साथ अभी रिसेंटली जो I L T twenty खेला जा रही है ना, वहाँ पर भी था ये, शिरकत की उन्होंने, जहाँ पर कुछ मैच के अंदर इन्होंने ओपनिंग भी किया, काफ़ी नीचे भी खेले। ये ना अपने मोहम्मद नबी जो है यहाँ पर अफगानिस्तान के प्लेयर, उनके लड़के हैं यहाँ पर, उनके सन ऑफ मोहम्मद नबी। लेकिन परफॉर्मेंस ठीक ठाक है, हालांकि इनके पास काबिलियत है और आज आप लोग इनसे उम्मीद कर सकते हैं क्योंकि सामने वाली टीम की गेंदबाजी सेक्शन की बात करूँ तो एक अकेला यहाँ पर सैफुल्ला नूर अनुभवी प्लेयर है जो कि यहाँ पर सैफुल्ला नूर और हसन ईसाखिल साथ में खेले हुए हैं। बाकी सारे प्लेयर्स यहाँ पर I think मेरे ध्यान से तो अभी पहली बार इस ग्राउंड के मतलब ग्राउंड के ऊपर तो शायद खेले होंगे लेकिन ऐसी टूर्नामेंट के अंदर पहली बार खेलेंगे, तो यहाँ पर कहीं ना कहीं यहाँ चांसेस इनको मिलेगा। तो हसन ईसाखिल आपके लिए एक डिफरेंशियल में एक रिस्की पिक बन सकते हैं। बाकी तनिष सूरी को जरूर ट्राई करिएगा क्योंकि ये तगड़ा मारता है, यहाँ पर तगड़ा फोड़ता है, ध्यान में रखिएगा इस प्लेयर को। इसके अलावा जैनुल्ला खान ओपनिंग करवाएंगे, पिछला टूर्नामेंट तो इतना अच्छा नहीं रहा था लेकिन यहाँ पर आप लोग चांस ले सकते हो इनके ऊपर। इसके अलावा से मसूद गुरबाज डेफिनेटली लेके जाना है, इवन कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हो, अच्छा फॉर्म में ना यहाँ पर, और यहाँ पर तो जूनियर प्लेयरों के साथ और भी अच्छा परफॉर्मेंस दे सकता है। मसूद गुरबाज जो कि एक विकेट कीपर बल्लेबाज है और अफगानिस्तान से बिलोंग करते हैं और अफगानिस्तान की तरफ से इंटरनेशनल मैचेस भी खेले हुए प्लेयर है, ध्यान में रखिएगा इस प्लेयर को। इसके अलावा से शहदाद यहाँ पर काफ़ी उपयोगी रहेंगे क्योंकि I L T twenty जो कि यहाँ पर सीनियर प्लेयरों के साथ खेले थे, हालांकि वहाँ पर काफ़ी नीचे खेलते थे, इसके बावजूद यहाँ पर पैंतीस तेईस पच्चीस जैसे स्कोर किए थे, तो यहाँ पर हमें इनसे एक बड़ी परफॉर्मेंस की उम्मीद रहेगी। इसके अलावा ऐसे उमेर खान जो कि तीन सौ सैंतालीस मैचेस के अंदर करीब बत्तीस की वजह से नौ हज़ार पाँच।
सौ से ज़्यादा रन है। मैंने छठे नंबर पर मेंशन किया, हो सकता है यहाँ पर दूसरे तीसरे नंबर पर भी आ सकते हैं। इसके अलावा ऐसे सूर्य सिंह यहाँ पर ओपनिंग में या वन डाउन में भी आ सकते हैं। तो इन दोनों में से किसी एक प्लेयर के ऊपर आप लोग रिस्क लेना चाहो तो ले सकते हो। अच्छे प्लेयर यहाँ पर दोनों के दोनों दोनों में से किसी एक प्लेयर के ऊपर खास रिस्क लेना है। और इसमें भी यहाँ पर उमेर खान आपके लिए एक डिफरेंशियल और एक रिस्की पिक बन सकती है। इसके लिए वैसे सोहिल शाह सोहिल शाह की बात करते हैं I think कुछ गड़बड़ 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 ओके I think okay नाम में गड़बड़, डबल नाम हो गया, कोई बात नहीं। यहाँ पर पिछला टूर्नामेंट का सही रहा था, सेवेंटी सिक्स रन की एक पारी खेली थी, तो रिस्क आप लोग सोहेल शाह के ऊपर भी ले सकते हैं। इसके अलावा वैसे Harsh Desai very important, definitely लेके जाना है। यहाँ पर शेर खान वेरी इंपॉर्टेंट, इस प्लेयर को भी जरूर लेके जाना है। ताकि हार्दिक पाई आपके लिए एक डिफरेंशियल, एक रिस्की पिक रहेंगे, क्योंकि पिछली बार यहाँ पर ओवर्स वगैरह करवाए थे, हालांकि कंसिस्टेंट नहीं थे, तो ट्राई करना चाहो तो अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो। तो यहाँ से बेंच में से I think यहाँ से आर्यन सक्सेना खेलेंगे, I think opening करेंगे। सॉरी, यहाँ पर अम्मार बदामी, आर्यन सक्सेना, ये दोनों प्लेयर खेलेंगे, मेरे ध्यान में से आउट हो गए हैं, कोई बात नहीं। देखो आर्यन सक्सेना खेलेगा तो ओपनिंग करवाएगा, ध्यान में रखिएगा, इनको आप लोग लेके जा सकते हैं। अम्मार बदामी का कोई बैटिंग ऑर्डर फिक्स नहीं रहता, ये सीनियर प्लेयरों के साथ खेले या फिर जूनियर प्लेयरों के साथ खेले, लेकिन इनका बैटिंग ऑर्डर कोई फिक्स नहीं रहता। तो मैं यहाँ पर अम्मार बदामी के ऊपर तो रिस्क लेना नहीं कहूँगा, लेकिन आर्यन सक्सेना को हमें ज़रूर लेके जाना है। इसके लिए वैसे उद्वेश सूरी एक अच्छे बल्लेबाज है, शायद इनको मौका मिल सकता है, लेकिन ये बंदा खेल सकता है। नूरुल्लाह अयूबी, ये प्लेयर शायद खेल सकता है। इसके लिए वैसे युवराज बरुआ, और यार अब युवराज बरुआ खेलेंगे, 99% खेलेंगे शायद। तो बैटिंग ऑर्डर मैंने मैंने जैसे कि बताया ना, कुछ ना कुछ यहाँ से बदलाव वगैरह हो सकते हैं, तो ध्यान में रखिएगा यहाँ पर, आ, क्योंकि यहाँ पर युवराज बरुआ, आर्यन सक्सेना, अम्मार बदामी, इन सारे प्लेयर को मैंने ऐड नहीं किया, जैसे जैनुल्लाह रहमानी को मैंने ऐड नहीं किया, ये सारे प्लेयर्स खेल सकते हैं। जो भी हो, आखिरी का जो भी प्लेयर्स खेलेंगे वो सारे के सारे प्लेयर्स के अपडेट और लाइनअप जो भी रहेगी उसके अकॉर्डिंग टीम आपको मिल जाएगी। तो जल्दी से telegram channel को ज्वाइन करने का अभी के लिए देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम कौन सी हो सकती है, कौन से प्लेयर को लेकर जाना और कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन से हम लोग दो विकेट कीपर को लेके जा रहे हैं, मोहम्मद इमरान और यहाँ पर मसूद गुरबाज, दोनों को लेके जा रहे हैं। यहाँ पर आप लोग बंगस को ले सकते हैं, अच्छा प्लेयर यहाँ पर भरोसा कर सकते हैं। इसके अलावा ऐसे तनिष सूरी तगड़ा फॉर्म में रहेगा और मतलब अगर मूड में रहा तो यहाँ पर साठ सत्तर रन भी बना सकता है। बैटिंग सेक्शन में यहाँ पर हार्दिक पाई के साथ यहाँ पर हसन इसाकिल को लिया है। इसाकिल का सिलेक्शन काफ़ी कम है, लेकिन ये बंदा ओपनिंग लगभग लगभग 99% करवाएगा। इसके अलावा से शौर्य सिंह भी टॉप में खेलेंगे अगर खेलेंगे तो ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा से जैनुल्लाह खेलेंगे तो ओपनिंग में खेल सकते हैं। यहाँ पर हारिस खान तीसरे चौथे नंबर पर तो आ सकता है। ऑलराउंडर सेक्शन में यहाँ पर आर्यन सक्सेना और यहाँ पर शहदाद को मैंने ले लिया है। इसके अलावा से अम्मार बदामी, इनके अलावा से उत्कर्ष सूरी इस प्लेयर को ले सकते हैं। बाकी पब्लिक के साथ जाना चाहो तो सकलैन को ले सकते हैं। बॉलिंग सेक्शन की बात करें तो यहाँ पर शेराज अहमद है, हर्ष देसाई है, इनके साथ यहाँ पर मोमिन आज़ाद को लिया है। इसके साथ मैंने यहाँ पर सैफुल्ला नूर और शेर खान को हमारी टीम के अंदर लिया हुआ है। बाकी हर्षित शेट्टी तो थोड़े से रिस्की रहेंगे, लेकिन आ, बाकी आप लोग यहाँ से अली मौज़म वगैरह अगर पब्लिक के साथ जाना चाहो तो जा सकते हैं। बाकी यहाँ से शोएब खट्टक को ले सकते हैं। शोएब खट्टक आपके लिए एक डिफरेंशियल रिस्की पिक बन सकता है। टीम की बात करें तो टीम कुछ इस तरह से रहेगी हमारी।
कप्तान रहेंगे सैफुल्ला नूर और वाइस कैप्टन रहेंगे मोहम्मद इमरान। इनके अलावा यहाँ से आप लोग गुरबाज को भी कर सकते हैं। आ, देखो इस प्लेयर के ऊपर मैंने इसलिए रिस्क लिया है क्योंकि कहीं ना कहीं मुझे सबसे ज़्यादा भरोसा अगर बॉलिंग सेक्शन से किसी के ऊपर है तो वो जैसे सैफुल्ला नूर है, क्योंकि रेगुलर विकेट टेकर गेंदबाज है। इसके अलावा आप लोग यहाँ से आर्यन सक्सेना को भी कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। बाकी टीम कुछ इस तरह से रहेगी, इसमें कुछ बदलाव वगैरह रहेंगे तो फाइनल टीम टेलीग्राम में दी जाएगी आपको। तो जल्दी से telegram channel को ज्वाइन कर लेना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, और आप लोग को उसी लिंक से ज्वाइन करना है। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कर दो, शेयर कर दो और यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो ताकि आगे आने वाली और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको जल्दी से जल्दी मिल जाएंगे। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक आप लोग पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छे से एनालिसिस करो, अच्छी टीम बनाओ, अच्छी विनिंग करते रहो। हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।